Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR CLASSES। तो आज हम लोग पढ़ेंगे Urinary system में होने वाले डिसऑर्डर्स के बारे में। इसके पहले टू लेक्चर्स में हमने Excretory system क्या होता है, किस तरह से urinary system वर्क करता है, ये सब कुछ हम लोगों ने एक एक पॉइंट को अच्छे से क्लियर किया है। ठीक है, आज हम लोग इनके होने वाले डिसऑर्डर्स के बारे में जानेंगे। डिसऑर्डर्स मतलब उनकी प्रॉपर फंक्शनिंग में कोई ना कोई रुकावट आ जाए, कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाए, तो उसे ही हम डिसऑर्डर्स कहते हैं। ठीक है, यानी डिजीज़ हो जाती है। ठीक है, तो यूरिनरी ट्रैक्ट Infection एक तरह की डिजीज़ है, UTI. ठीक है, एक तरह का Infection होता है, कॉमन है, बहुत ज़्यादा कॉमन है, आपको हर थर्ड पर्सन में आपको ये Infection देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये जो Infection होता है ये होता है ई कोलाई बैक्टीरिया की वजह से। अब ये जो ई कोलाई बैक्टीरिया है, आप लोग यहाँ पर मैग्नीफाई करके दिखाया गया है ई कोलाई बैक्टीरिया कैसा होता है। तो ये बैक्टीरिया आपको इन्फेक्ट कर सकता है जहाँ से आप यूरिन पास करते हो उस ओपन पार्ट के थ्रू। ठीक है, उस ओपनिंग पार्ट से वो एंटर कर जाता है और एंटर करके वो आपकी किडनी तक को इन्फेक्ट करता है, because यहाँ से यहाँ तक का पूरा ओपन ट्रैक होता है, अंदर तक वो जा सकता है। ठीक है, इसके लिए कुछ सिम्टम स्टार्टिंग पे ही आपको आने लगते हैं कि जैसे कि यूरिन पास करते टाइम पे बर्निंग सेंसेशन और एब्डोमिनल पेन, यानी कि कमर के नीचे के साइड पे आपको थोड़ा सा पेन फील होगा, यूरिन पास करते टाइम पे आपको बर्निंग सेंसेशन होगा, क्लाउडी यूरिन पास होगा, पेनफुल होगा थोड़ा। और जब किडनी तक Infection पहुंच जाता है तो कुछ Infection जो भी होता है उसकी वजह से सिम्टम जो है वो अच्छे खासे दिखाई देते हैं, जैसे कि बर्निंग सेंसेशन होता है, आपको फ्रिक्वेंटली अर्ज आना यूरिनेशन के लिए, यानी आपको बार बार ऐसा फील होना कि यूरिन पास करने को जाना है। ठीक है, और पेन होना एब्डोमिनल पोर्शन पे, लोअर एब्डोमिनल पार्ट पर पेन होता है। ठीक है, और यूरिन आपका क्लाउडी हो जाता है, मीन्स जैसे आप लोग नॉर्मल यूरिन पास करते हो तो वो ट्रांसपेरेंट कलर का होता है, बट जब आपका यूरिन थोड़ा सा मटमैला सा हो जाए, गंदा सा, अनट्रांसपेरेंट सा फील हो आपको दिखाई दे उसमें, तो वो जो होता है वो होता है क्लाउडी यूरिन। ठीक है, और स्ट्रॉन्ग स्मेल आएगा आपके यूरिन पास करने पे, तो भी इसका सिम्टम है, और फीवर टाइप का आपको फील होने लगेगा। तो इस तरह के कुछ सिम्टम क्रिएट हो जाते हैं जो कि ई कोलाई बैक्टीरिया के Infection की वजह से होते हैं। तो ये कॉमन सा डिसऑर्डर है Urinary system का। प्रॉपर स्टार्टिंग में अगर आप ट्रीटमेंट ले लो तो बिल्कुल सही हो जाता है।
नेक्स्ट है Kidney Stone. Kidney Stone भी आजकल बहुत ज़्यादा कॉमन हो गया है। ये क्यों होता है? एक्चुअली जब आप पानी ढंग से नहीं पीते हो, जब आप, अगर आप बहुत अच्छे से पानी पीते रहो ना तो कोई भी चीज़ रुकेगी नहीं। किसी भी ट्रैक पे अगर प्रॉपर पानी आप देते रहोगे, वाटर देते रहोगे, तो वहाँ पर कोई भी चीज़ फंसेगी नहीं, है ना। उसी तरह हमारे ट्रैक पे भी वर्क होता है। आपके ट्रैक में मिनरल्स का एक्यूमुलेशन हो जाता है, मिनरल्स का एक्यूमुलेशन हो जाता है। यानी मिनरल्स कौन कौन से? मेनली कैल्शियम ऑक्सलेट मेन इसका मिनरल है, बाकी यूरिक एसिड, ये दोनों मिनरल कहीं ना कहीं एक्यूमुलेट होने लगते हैं, यानी जमा होने लगते हैं और एक स्टोन का फॉर्म कर लेते हैं, ठीक है। अगर हम लोग बढ़िया से पानी पीते रहेंगे अच्छे से तो वो सब वॉश आउट होके बाहर निकल जाएगा, कहीं भी स्टोन होने वाला नहीं है। लेकिन अगर वाटर की कमी है तो स्टोन फॉर्म हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। कैल्शियम ऑक्सलेट इसका आपको ध्यान रखना है ये वर्ड, क्योंकि ये इसका मेन पॉइंट है, मेन वर्ड है, ठीक है। सिम्टम क्या क्या हो सकते हैं? Pain in abdominal, abdominal portion पे पेन हो सकता है और कभी-कभी आपको ब्लड के साथ, ब्लड के साथ यूरिन मिल सकता है, यानी आप जब यूरिन पास करो तो उसमें ब्लड दिखाई दे सकता है, ठीक है। वोमिटिंग का फीलिंग आएगा, बार बार आपको बर्निंग सेंसेशन फील होने वाला है। और जब भी आप यूरिन पास करोगे तो प्रॉपर अमाउंट में नहीं होगा, रिड्यूस रहेगा, मतलब कम यूरिन पास होता है। तो आपको बार बार फील भी होगा यूरिन पास करने के लिए, लेकिन कम होगा, ठीक है। और जब भी आप यूरिन पास करोगे तो आपको एक तरह का पेनफुल यूरिन पास होगा, ठीक है। तो ये कुछ डिसऑर्डर होते हैं Kidney Stone के। अगर आप वाटर अच्छे से पीते हो तो ना आपको बैक्टीरियल Infection होने वाला है और ना ही आपको Kidney Stone होने वाला है। तो ये दो डिसऑर्डर थे। इसके अलावा एक चीज़ होती है, कभी-कभी किसी-किसी की किडनी ही वर्क करना बंद कर देती है, यानी कोई भी फंक्शन नहीं होता है, किडनी बिल्कुल फेलियर हो जाती है, ठीक है। तो इसके लिए क्या होगा, हमारी बॉडी में टॉक्सिक है जो अगर उसको बाहर नहीं निकाला जाएगा, यूरिन के थ्रू उसको नहीं पास किया जाएगा, तो क्या हो जाएगा, हमारी बॉडी डैमेज हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, हमारी डेथ भी हो सकती है। इसके लिए हमारी बॉडी से जितने भी वेस्ट मटेरियल है, टॉक्सिक मटेरियल है, उनको और एक्सेस फ्लूइड को बाहर निकालना ज़रूरी होता है। अब ये कैसे हो पाता है, हम बाहर से एक किडनी जैसा मशीनरी लगा कर रखते हैं जिससे हम अपनी बॉडी से ब्लड को निकालते हैं और उससे प्यूरीफाई करके फिर से क्लीन ब्लड को अपनी बॉडी में पहुंचा देते हैं, ठीक है। तो ये एक आर्टिफिशियल वे है एलिमिनेशन ऑफ वेस्ट का, ठीक है। जिस तरह से किडनी हमारी बॉडी के हार्मफुल मटेरियल को पास आउट करती है, उसी तरह से ब्लड हम लोग ऐसे आर्टरी से लेकर बाहर निकालते हैं और उसके बाद उसको एक मशीन में पास आउट कराते हैं और इस मशीन के थ्रू वो ब्लड आपका प्योर होता है, उससे जितना भी वेस्ट मटेरियल, टॉक्सिक मटेरियल है, एक्सेस फ्लूइड है, वो सब बाहर निकाल दिया जाता है, यहीं से इस तरह से बाहर रिमूव कर दिया जाता है और जो क्लीन ब्लड होता है वापस आपके वेन में कनेक्ट कर दिया जाता है, जो वापस चला आता है। ठीक है, ये प्रोसेस कहलाती है Dialysis की, जो कि आर्टिफिशियल एनिमिने आर्टिफिशियल एक वे है आपकी बॉडी से वेस्ट मटेरियल को निकालने का। ठीक है, अब ये प्रॉपर होता क्या है, मतलब कि ये तो आप लोग हायर क्लासेस में पढ़ोगे कितने टाइप का होता है, किस किस टाइप में कितने बार Dialysis की ज़रूरत होती है, लेकिन हाँ नॉर्मली आपको वीकली आपको फोर या फाइव डेज़ या कुछ टाइम पीरियड के लिए आपको Dialysis के लिए जाना ही होता है ट्रीटमेंट के लिए। ठीक है, तो ये हो गया Dialysis और आज से आपका पूरा चैप्टर कंप्लीट होता है। इसके आगे हम लोग नए चैप्टर में नए लेक्चर से मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।